तो ये है ओल्ड दिल्ली रेलवे स्टेशन और आज हम जा रहे हैं अमृतसर, मैं और मेरी सिस्टर, और हमने बुक करी है Vande Bharat Express ट्रेन। आप देख सकते हैं सामने प्लेटफॉर्म पे खड़ी है और हम बस जल्दी से अपने कोच में एंटर करने वाले हैं। ये ट्रेन New Delhi से नहीं, ओल्ड दिल्ली से चलती है, तो इसका ध्यान रखिएगा। ये मेरी आगे सिस्टर चल रही है सीट्स को ढूंढती हुई, और अब आ गए हैं हम अपनी सीट्स पर। देखिए यहाँ पर ये है seat number one and two of executive coach of Vande Bharat Express train. Train बिल्कुल राइट समय सवा तीन बजे you know depart कर गई थी और डिपार्ट होते ही उन्होंने हमारा welcome किया, हमें ये प्यारे से गुलाब के फूल दिए, बहुत अच्छी महक थी इनमें। और फिर मैंने विंडो साइड पे नज़ारे लिए बाहर के, बहुत अच्छा लगता है ट्रेन की विंडो सीट पे बैठकर you know बाहर आती जाती trains को देखना, स्टेशंस को देखना। ट्रेन ने बहुत जल्दी स्पीड पकड़ ली अपनी मैक्सिमम 130 किलोमीटर्स पर आवर, और आधे घंटे के करीब I think time हुआ होगा कि उसने सोनीपत स्टेशन स्किप किया। और फिर आगे ये थाली खानों के आइटम से भरी हुई, इसमें एक आप देख सकते हैं क्रोसॉन था, फिर यहाँ पर ये पोहे वाला नमकीन था, बादाम थे, रियल का ऑरेंज जूस था, मीठे में ये पतीसा था, और हाथ साफ करने के लिए ये छुटकू सा सैनिटाइज़र भी यहाँ पर था। और ये आप कचौड़ी ध्यान से देखिए, बहुत ही अच्छी थी, मतलब अंदर कुछ ज़्यादा मटेरियल फिल नहीं हुआ हुआ था, but nice kachori, I enjoy. Train में कैसे टाइम कट जाता है पता ही नहीं लगता। देखिए ट्रेन अब पानीपत स्टेशन को स्किप कर रही है, इतनी तेज़ स्पीड से इसने पानीपत स्टेशन को स्किप किया। बाहर आप देख सकते हैं स्टेशन पे लोग अपनी ट्रेन का इंतज़ार करते हुए, सामने आपको वो लोकल ट्रेन नज़र आ रही होगी, राइट। और ये मुझे बहुत देखने में मज़ा आता है, you know station का जो नज़ारा होता है जहाँ पर trains, पैसेंजर्स और सारी चीज़ें आपको नज़र आती हैं। तो बस अपनी सीट पे बैठे-बैठे थोड़ी देर हमने गाने सुने, बाहर के नज़ारे देखे, खाया पिया और खूब मज़े किए। ट्रेन का सफ़र मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। Vande Bharat के एग्जीक्यूटिव कोच में एक और एडवांटेज है, इस तरीके से सीट रोटेट हो जाती हैं और दो लोग आसानी से बाहर के नज़ारों का आनंद ले सकते हैं। थोड़ी देर हम इस सेटिंग में भी बैठे थे ट्रेन में। ट्रेन में travel करने की सबसे अच्छी बात मुझे लगती है ये जो पटरियों की आवाज़ आती है ना, I really love it. तो आप देख सकते हैं बाहर ट्रेन बहुत तेज़ स्पीड से चल रही है और ये अब करनाल स्टेशन को स्किप कर रही है। जो Vande Bharat Express ट्रेन है या Shatabdi Express ट्रेन है, इनका पहला स्टॉपेज अम्बाला स्टेशन है। बीच में ये किसी भी स्टेशन पर नहीं रुकती हैं। तो देखिए ये ट्रेन करनाल स्टेशन को स्किप करती हुई। तो बस इसी तरीके से हमारा सफ़र कटता चला जा रहा था। कभी हम आपस में बात करते थे, कभी आसपास वाले पैसेंजर से बात करते थे, कभी खाते पीते थे, बाहर के नज़ारे देखते थे।
तो यूँ ही सफ़र करता चला गया। और अब आप देखिए ट्रेन कुरुक्षेत्र जंक्शन पहुँच चुकी है और आप देख सकते हैं बाहर स्टेशन आने ही वाला है। ऐसी फीलिंग आ जाती है ना, इतनी सारी जब पटरियाँ आपको सामने दिखने लगती हैं तो ऐसे लगता है कोई स्टेशन आने वाला है। तो देखिए ये कुरुक्षेत्र जंक्शन को ट्रेन स्किप करती हुई जा रही है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया, ये ट्रेन सीधा जाकर अम्बाला रुकेगी, बीच में कहीं नहीं रुकती है और टाइम टू टाइम चलती है। तो Shatabdi Express, Vande Bharat Express का ये बहुत अच्छा एडवांटेज है। तो बस देखिए कुरुक्षेत्र जंक्शन को इतनी तेज़ी से स्किप करती हुई हमारी ट्रेन। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ट्रेन की जो स्पीड है वो थोड़ी-थोड़ी कम हो रही है क्योंकि अब अंबाला स्टेशन के हम काफ़ी नज़दीक आ चुके हैं। हम आउटर में ही हैं अंबाला स्टेशन के और आप यहाँ पर देखिए सामने एक ब्रिज आपको नज़र आ रहा है और उसके सामने आप देख सकते हैं वो हाईवे है। अगर आप रोड से ट्रैवल करते हैं ना दिल्ली टू अमृतसर तो वो बिल्कुल स्ट्रेट सामने आपको हाईवे नज़र आ रहा है और कितना प्यारा ये ब्रिज आपको नज़र में आ रहा है, right? It is looking so nice. तो बस ट्रेन धीरे धीरे स्लो हो रही है। तो फाइनली हम अंबाला स्टेशन पहुंच गए हैं और आप देख सकते हैं सामने से खाना आ रहा है। तो ये जो ट्रेन है इसमें जो डिनर सर्व होता है वो एक्चुअली अंबाला स्टेशन से वो डिनर के जो पैकेट्स हैं वो सारे इस ट्रेन में आते हैं। तो बस जैसे ही स्टेशन आता था कोई, मैं ट्रेन से बाहर चला जाता था। मुझे बड़ा मज़ा आता है ऐसे बीच में स्टेशन में उतर जाने का थोड़ी देर। बस ट्रेन अंबाला से चल पड़ी। आप देख सकते हैं धीरे धीरे ट्रेन अंबाला स्टेशन को छोड़ रही है और आगे अपनी डेस्टिनेशन की तरफ बढ़ रही है। अंबाला स्टेशन पे मेरी सिस्टर ने विंडो सीट ले ली थी और वो अब विंडो सीट के नज़ारे लेगी जब तक रोशनी है, क्योंकि जैसे ही शाम हो जाएगी, रात हो जाएगी, बाहर सब दिखना बंद हो जाएगा। मैं भी आपको वीडियो में कुछ नहीं दिखा पाऊंगा। और ये बिल्कुल सामने हमारे एक स्क्रीन लगी हुई थी जिस पे ये बताया जा रहा था कि अगला स्टेशन कितनी दूर है और ये ट्रेन नेक्स्ट कहाँ रुकेगी, राइट। अंबाला से निकलने के कुछ ही देर बाद हमें ये प्लेट्स और बोल्स हमारे सामने लाकर रख दी गई, क्योंकि अब क्या सर्व होगा आप समझ ही जाएंगे, सूप। तो ये देख सकते हैं पैकेट वाला टोमेटो सूप। कुछ खास नहीं था, काम चलाऊ था, बट हाँ मेरा थोड़ा गला ख़राब था और ऑलरेडी आप आप सभी लोग बोलेंगे कि गला ख़राब था तो टोमेटो सूप तो खट्टा होता है, वो गले को और ख़राब करेगा। लेकिन मैंने फिर भी पिया और वो जो गरम गरम सूप था वो मुझे थोड़ा बहुत आराम भी दे रहा था। लेकिन हाँ मुझे पता है मुझे नहीं पीना चाहिए था because मुझे ऑलरेडी सोर थ्रोट था। आप लोग खिड़की के बाहर देख ही सकते हैं कि कैसे टाइम के साथ साथ बाहर की रोशनी कम हो रही है, रात होने वाली है थोड़ी देर के अंदर और हमें बाहर कुछ नज़र नहीं आने वाला। सामने स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि लुधियाना स्टेशन आने ही वाला है और देखिए हम पहुंच गए लुधियाना स्टेशन। और मैं यहाँ पे भी ट्रेन से उतर गया थोड़ी देर के लिए। जैसे ही मैंने सामने देखा, अभी आप देख रहे हो ग्रीन सिग्नल हो गया, मैं फटाफट ऊपर भागा क्योंकि इस ट्रेन में गेट्स बंद हो जाते हैं और फिर वो खुलते नहीं हैं। बस नेक्स्ट स्टॉप था फगवाड़ा, आप देख ही सकते हैं सामने स्क्रीन पे शो हो रहा है।
फगवाड़ा स्टेशन आते ही मैं फिर से ट्रेन से बाहर चला गया और फिर से मैंने थोड़ी बहुत ऐसे रिकॉर्डिंग करी। आपको सामने अभी रेड सिग्नल नज़र आ रहा है और मैंने बस थोड़ी देर बाहर ऐसे ही, जब तक ग्रीन सिग्नल नहीं हुआ मैं बाहर ही रहा। फिर मैं फटाफट ट्रेन के अंदर चला गया और अपनी सीट। फगवाड़ा स्टेशन के बाद हमें डिनर सर्व हुआ और डिनर में आप देख सकते हैं कि हमको क्या-क्या मिला। तो ये देखिए, मैंने अपना पहला डब्बा खोला, इसमें थे चावल और उसके बाद दूसरा खोला, उसमें कौन सी सब्जी है ज़रा देखते हैं। तो ये दाल थी येलो वाली और फिर ये तीसरे में शायद मटर पनीर था। देखो अभी ये डब्बा खुलेगा और आपको खुद ही नज़र आ जाएगा। और यहाँ पे रोटियाँ थी और दही भी आपको दिया गया था और छोटी सी एक डब्बी और थी जिसमें शिमला मिर्च आलू की सब्जी थी, ये देखिए। तो बस जलंधर स्टेशन आने ही वाला था और लोग खड़े हो चुके थे जिन्होंने जलंधर पे उतरना था और मुझे भी कहाँ चैन है, मैं भी उन लोगों के साथ बाहर ही निकल गया। तो मैं थोड़ी देर के लिए फिर से बाहर आ गया। सामने आप देख सकते हैं रेड सिग्नल था, तो मैंने थोड़ा टाइम बाहर बिताया जब तक ट्रेन का सिग्नल ग्रीन नहीं हो गया और जल्दी से जैसे ही ग्रीन हुआ मैं फटाफट ट्रेन में वापस अंदर चढ़ गया। पता है क्यों? क्योंकि इस ट्रेन के दरवाजे अगर बंद हो गए तो वो फिर खुलते नहीं हैं। जलंधर स्टेशन के बाद हमें सर्व हुई ये अमूल की वनीला आइसक्रीम। आइसक्रीम खाई, आइसक्रीम के मज़े उठाए और फिर हमने स्क्रीन पे देखा कि आधे घंटे में ट्रेन पहुंच जाएगी ब्यास। एक्चुअली मैं शुरू से बोल रहा हूँ कि हम अमृतसर जा रहे हैं इस ट्रेन से, पर हमें उतरना एक्चुअली ब्यास में था। हमारी टिकट ब्यास तक थी क्योंकि हमें ब्यास में ही जाना था। तो हाँ, हम बस अगले स्टेशन पे उतरेंगे। तो ये आ गया ब्यास स्टेशन और यहाँ पे काफ़ी पैसेंजर्स उतरे थे। I would say कि जितने दिल्ली से चढ़े होंगे ना, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंटेज उसका पैसेंजर्स का ब्यास स्टेशन पे उतरा, क्योंकि ब्यास में आप जानते हो राधा स्वामी सत्संग, जिसको मैं भी फॉलो करता हूँ, तो राधा स्वामी सत्संग जो कम्युनिटी है उसके जो गुरु हैं, जो गुरिंदर सिंह ढिल्लन जी हैं, उनका सत्संग है, आई I mean था इस वीकेंड। तो बहुत सारे पैसेंजर्स इस ट्रेन से आ रहे थे हमारी ही तरह। तो हम यहाँ पे उतर गए हैं अब ब्यास में और देखिए धीरे धीरे हम चल रहे हैं। अभी हम अंदर जाएंगे ब्यास में। ऑब्वियसली देखिए अब ये ट्रेन जा रही है, मैंने इसको पीछे से भी ऐसे रिकॉर्ड कर लिया। ट्रेन की अगर मैं बात करूं तो शताब्दी और इसमें मुझे कोई ज़्यादा खास अंतर नहीं लगा। तो ये जो इतना हाइप किया हुआ है Vande Bharat Express, I don't think so कि इसमें कुछ एक्सेप्शनल था Shatabdi Express के मुकाबले। तो दोनों ही ट्रेन्स अच्छी हैं। अगर आपको इसके टिकट्स ना मिले तो आप Shatabdi Express से ट्रैवल कीजिए। और देखिए अब हम ब्यास डेरा पहुंच चुके हैं। बस यहीं तक है मेरा वीडियो। I hope.